2024 के लोकसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, तमाम पार्टियों के बीच टेंशन बढ़ती चली जा रही है और सभी लगे हुए हैं कई सारी चीजों में। रैलियों का दौर शुरू होने वाला है, जनसभाएं होंगी और होगा रोड शो। और जब ये तमाम चीजें हो रही हैं तो इसी के साथ और भी चीजें शुरू हो रही हैं। एक दौर शुरू हुआ है इलेक्शन की तैयारियों का, तो दूसरा दौर शुरू हुआ है सर्वे का। अब अलग-अलग तरह की एजेंसियां तो सर्वे करवा ही रही थी, अब सांसद भी सर्वे करवा रहे हैं, पार्टियां भी सर्वे करवा रही हैं। आपने देखा होगा मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी ने सर्वे करवाया, तो इससे पहले कई सारे मीडिया चैनल्स ने भी सर्वे करवाया। एक सर्वे की जिसकी मैं बात करने वाला हूं वो हुआ है दिल्ली के अंदर। दिल्ली के अंदर ये सर्वे करवाया किसने है? दिल्ली के सांसद रमेश बिधूड़ी ने। जी हाँ, उन्होंने कई सारे सवाल अपने सर्वे में करवाए, जैसे कि क्या मोदी फैक्टर एक बार फिर से दिल्ली के चुनाव को प्रभावित करेगा, क्या आप अपने सांसद के काम से खुश हैं, और एक और सवाल, क्या आप 2024 के चुनाव में अपने मौजूदा सांसद को फिर से वोट देंगे? ये वो सवाल है जो कई बार पूछा जाता है और कई सारे राज्यों में पूछा जाता है। एक राज्य की खबर है कि वहां पर कई सारे सीटें बदलने वाली हैं, कई सारे टिकट कटने वाले हैं। दरअसल उनका कहना है कि मौजूदा सांसद ने काम अच्छा नहीं किया है, अगर उन्हें फिर से टिकट दिया गया तो सीट हाथ से निकल जाएगी। तो ऐसी इसीलिए मतलब इसी तरह से कई सारे सवाल पूछे गए। तो सबसे पहले सवाल की बात करते हैं। पहला जो सवाल था रमेश बिधूड़ी के इस सांसद ने पूछा कि मोदी फैक्टर कितना प्रभावित करेगा दिल्ली के चुनाव को। दिल्ली के चुनाव की बात करूं तो सात लोकसभा सीटें हैं यहां पर, सात की सात बीजेपी के पास हैं। तो जनता का कहना है कि हाँ, सत्तर फीसदी जनता कह रही है कि मोदी फैक्टर प्रभावित करेगा। जी हाँ, तो चालीस फीसदी ने कहा कि नहीं करेगा, पांच फीसदी ने कहा कि हमें पता ही नहीं है। तो इस तरह से ये रिजल्ट निकल कर आया। इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद दूसरा सवाल पूछा गया। दूसरा सवाल ये कि क्या आप अपने सांसद के काम से संतुष्ट हैं? पचपन फीसदी ने कहा कि हाँ संतुष्ट हैं, यानी कि बढ़िया काम किया है सांसद महोदय ने। तो बीस फीसदी ने कहा नहीं भैया, हमने नहीं माना कि उन्होंने सही काम किया है। बचे दस फीसदी ने कहा कि हमें तो पता ही नहीं कि काम सही किया नहीं किया, हमें क्या पता। फिर एक सवाल जो किया गया, जो सबसे जरूरी सवाल था कि क्या 2024 के चुनाव में आप फिर से इन्हीं सांसद महोदय को वोट देंगे, यानी कि अगर इन्हीं को टिकट दिया जाए तो सीट का क्या हाल रहने वाला है। अट्ठावन फीसदी ने कहा कि हाँ हम इन्हीं को वोट दे देंगे, यानी कि इन सांसद को दोबारा मौका दिया जा सकता है, ऐसा अट्ठावन फीसदी लोगों का मानना है। वहीं चालीस फीसदी कहते हैं कि नहीं, हम नहीं देंगे। बचे कितने? दो फीसदी वोट। दो फीसदी ने कहा कि हमें पता नहीं। तो एक तरीके से देखा जाए तो मोटा मोटा यही आ रहा है कि हाँ सांसदों को वोट मिल जाएगा। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, ये तो वो सर्वे है ना जो संसद भाई महोदय ने खुद करवाया है।
तो अब बात करते हैं एक और सर्वे की। ये सर्वे किसने करवाया है? ये सर्वे करवाया है सीएनएक्स ने। दरअसल दिल्ली में सात लोकसभा सीटें हैं। इस सात लोकसभा सीटें में इस सीएनएक्स के सर्वे के मुताबिक एनडीए यानी कि जो गठबंधन है जिसे बीजेपी लीड कर रही है, उस गठबंधन को पांच सीटें मिलने का अनुमान है। तो इंडिया गठबंधन जिसके अंदर आम आदमी पार्टी, कांग्रेस और ये टीएमसी जैसी तमाम पार्टियां हैं, दिल्ली में दो पार्टियां चुनाव मिलकर लड़ेंगी, यानी कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस। अगर दोनों साथ मिलकर लड़ती हैं, इंडिया गठबंधन के तहत लड़ती हैं, तो दो सीटें उन्हें मिलने का अनुमान है। वोट परसेंटेज की बात करें तो बीजेपी को उनचास फीसदी वोट मिलने का अनुमान है, तो वहीं आम आदमी पार्टी के खाते में उनतीस फीसदी वोट जा रहा है। एक और नंबर दो की बात तो हो गई, नंबर तीन पर कौन है? देश की सबसे पुरानी पार्टी, जो पार्टी दिल्ली में सत्ता में थी, जिसके मुख्यमंत्री ने लगातार पंद्रह साल मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड बनाया था, शीला दीक्षित। जी हाँ, बात कर रहा हूं इंडियन नेशनल कांग्रेस की। उन्नीस फीसदी वोट इन्हें मिलने का अनुमान है और तीन फीसदी वोट अन्य के खाते में जाता हुआ नजर आ रहा है। तो इस तरह से सांसद महोदय का सर्वे ये कहता था कि हम सांसद को वोट दे देंगे, अट्ठावन फीसदी वोट देके हम सांसद को जिता देंगे, लेकिन सीएनएक्स के सर्वे में एनडीए को नुकसान होता हुआ नजर आ रहा है। नुकसान इसलिए क्योंकि दो सीटें उसके हाथ से जा रही हैं, जो सात की सात सीटों पर कब्जा था उसमें से दो इंडिया के खाते में जाती हुई नजर आ रही हैं। आपको क्या लगता है कि क्या ये जो सर्वे है ये नतीजों में बदलेगा? मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।